नमस्तु भ्यम नमस्तु भ्यम नमाम में हमम सहथ है यार यह राष्ट के रहने वाले मेरे हम उमर्भाईव आप सभी को मेरे नमस्कार अश्वागत आप सभी का अपने पसंदिधा परोगराम नाड़ीवैद देख कायकलब के अंदर आध्मा आपको बताता हूं अपनी रिसर की धात्वों का नियर्मार्ट रहता है आयर्वेद की बहुत ही पुरानी ओशन है लोह का जो आस्वा है लोह मत्रब जो आयरन होता है उस आयरन का आस्वा बनाया जाता है और इसमें कौम सी विशेश चीज़ें होती है लोहासो के अंदर आपका सौंठ काली मिर्च पीपल आमला हर्ड बहेड़ा वाइविड़न और नवगर में था जैसी चीज़ें होती है को कि जहां फिपल जतलं में आत्रा के सद्सक्राइब हूं करता है और को जो सरीर ककर करता काम करता दॉännिनान के और पहले कंसी जिसने हमने अभी की अचा वह भी प्रेलेट ठीक होगे, श्री के अंदर एक अनर्जी आगी, ताकत आगी, जहां वह काम करने में समर्थ था, चलते वे सास कूलता था, जिसको नीद नहीं आती थी, चेरा पीला पड़ गया था, उसको लगता था कि मैं चला जाओंगा, साइद मेरी में तो नजीक आगी लेकिन उसको हमने लोहासों से इसी तरह से ठीक किया, तो किकी सी किसी वे और आऊशद का प्रयोंग करने से पहले हमें पेट को अवरिसे साफ करना चाहिए, इसलिए हमने अपनी ओशदी, जो वेदी कतोर का प्रयोंग कराए, उससे पेट को साफ करांकर, कि रसायन के साथ तो लोग आसर दिया और बार बार जो उसको बरड़ चलने की शिकायक थी मेरे खायर माँ नहीं होगा क्योंकि मने एक मेहने उसको दवाई खिलाई है एक या डेट महीने के अंदर हम इस तरह के रोपी को ठीक करते हैं जिनका प्लास्टिक ऐनेमिया होता है या थैलिसमिया के बार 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 बरड़ चाड़ाना पड़ता है या एक तंबुखार बनता है और प्लेट लेट टूप जाती है या पूरे जोड़ों में दर्द हो जाता है उसको नेंद नहीं आती है इस तरह की बहुत सी ब्यमारिया या बार बार डॉक्टर कहते हैं कि आपके तो मैं कैना चाहता हूं कि की तरह हैं से लुहासरों में प्लेट लेट्स और एच्वी को सदा के लिए ठीक किया आप भी ठीक हो सकते हैं गच्छा भी पूरन में लाए जारा दुबारा मिलने के लिए वहाँ के साथ क्या आप सभस्त रहें अपने बरिवार जनब को सभस्तर के जबहर जबहर